हेलो एवरिवन, आज में तो आदेना शियर करन लगियां जी संस्कृत दा कौसन पेपर, संस्कृत इलेक्टिव दा कौसन पेपर, ए कौसन पेपर बीए बीए सी जर्नल फिफ्थ स्मेस्टर दा जी, पेपर जी उपनिशद रमाइन, शब्दावली एंड वीए व्याकरन, सो ए कौसन पेपर जी, पंजाव युनिवर्स्टी चंडिगर दा कौसन पेपर है, जेडेव स्टूडेंट पंजाव युनिवर्स्टी चंडिगर तों बीए बीए सी कर रहे है, उन्ना स्टूडेंट्स दे लिए वीडियो हेल्फ हो रहेगी, जो फिफ्थ स्मेस्टर दे व पेपर जो अग्जाम होई सी 2022 देवेच यह ओवाला क्वेस्टन पेपर है जिरूर हेल्फ हूँ रहेगी वीडियो तो आ डेले जो जुरूर तुसी चैनल नो सब्सक्राइब कर लो ता जो मेरी यह ओण वाल यह वीडियो जै वो तो आडेता के पहुंच सकन अपा गल करांगे एस क्वेस्टन पेपर देबारे देवेच टोटल जो मार्क्स है जी ओ 90 हुन दे है 90 मार्क्स दा तो आड़ा अग्जाम हुन द जी इस अग्जाम नों कम्प्लीट करन दे लई सो अपा गल कर दें जी सक्रीन ते तुसी देख सकते हुना लिखा जसी सभी प्रशन अनवारियां है प्रशन नंबर वन दे विचे ने लखिया है किसी एक मंतर का अनुवाद इव व्याख्या कीजिए सो तो आडेकोल तो मैं आपसे हिंदी मीडियो में डिसकॉशन करने की कोशिश करती हूँ तो प्रशन नंबर वन है जो उसमें आपको दो मंतर दिये हुए हैं आपको किसे भी एक मंतर की व्याख्या करनी होती है तो जी आपका 10 मार्क्स थी होती है तो टोटल जो 10 माक्स दा तो अड़ा यह अंसर हुंदाई जो व्याख्या तुसी कर दे हो सो नेक्स्ट है आपका प्रेशन नमबर टू इसमें आपको सार लिखना होता है जहां उसकी परसंग स्यात व्याख्या लिखनी होती है इसमें आपके पास ओप्षिन होती है आप कोई भी कर सकते हैं आपके पास ओप्षिन है जो भी आपको सही तरीके से आउंदाई आपको लर्न है वो आप अंसर लिख सकते हो जह आपका 10 मार्क्स का होता है जो प्रेशन नमबर टू है उन्दे विच भी इना ने लिखिया जी किनी दोश लोकों का सपरसंग अनवाद इव विव्याख्या कीजिए आपको तो नू पुच्चिया गया है पुच्चिया ना ने तो किसे भी दो दा तुसी अंसर लिखना होंदा है तो तो आड़ा 7, 1 एन हाफ दा तो आड़ा अंसर होंदा है तीट सुस्री करने हुंदे है तो उसस वाथ जह करा पगल करिया था 14 यंदे विच जी किन्या दास शब्दों के संस्कृत के रूप लिखिए तो इना ने सब्द लिखिए होई हैं इंदे किसी रूप लिखने होंदे हो हेर एक जो है वह वन मार्क दां होंदा है, तोट तो आट जोसी 10 मार्क इनसे बहांद वीखों गीन कार सकादे हूं प्राश्च नंबर 5 है ये लीक्या जी किन्नी 5 की सफभा एे से इंदे विच प्राश्च नंबर 5 दे विच्च आप तुस्य पांच किसे दे अंसार हुंदे है 11 मार्क्स दा हुंदा है इंदे विच आप प्राश्य नंबर 6 किनी पांच के नीव ग्रें पद लिखी लिखिए तो इना दिविच्चों में तुसी किसे 5 दे किसे 5 के आपको उत्तर देने होते हैं जे वी आपका 11 मार्क्स का होता है टोटल आपका 5 मार्क्स का होता है इना ने किनी दो अलंकारों के लक्षन लिखकर उधार ने साहित श्पष्टी करन करें इना दिविच्चों किसे 2 दे तुसी अंसर लिखने हों दे हैं उस वार प्रश्च नमबर 8 भी तुसी सक्रीन ते देख सक दियों किनी एक का वर्नय विश्य लिखिए प्रश्च नमबर 9 दे विच्चों वी तुसी किसे एक दे बार दे विच्च लिखना हों दा फाइव मार्क्स दा है उस दो बाद तु आनू प्रश्च वाक्या का संस्कृति में अनुधान करें प्रश्च नमबर 10 दे विच्च तु आनू पुछ्च्या गया है प्रश्च वाक्यों के आपने उत्तर देने होते हैं टू टू मार्क्स के होते हैं टूटल आप 10 मार्क्स गेन कर सकते हो सो मैं कोशिश किती है हिंधी बोलन दी सो जुरू तो आनू समझ लगया होगा तो आडा कॉस्चन पेपर जे करो वीडियो वदिया लगी है था वीडियो नू लाइक जुरू करो चैनल नू सब्सक्राइब करो ते आपने फ्रेंड्स ना शेर भी जुरू करो थांक्स फर वाचिंग